फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी के द्वारा इंटरिम बजट में प्रॉमिस किया गया था कि वो इकोनॉमी के ऊपर व्हाइट पेपर लेकर आएंगी। अब वो व्हाइट पेपर हमारे सामने दिख गया है। अब आप लोग सोचेंगे सर इतना भी क्या ये व्हाइट पेपर, ऐसा क्या इसमें खासियत है कि इतनी ज़्यादा इसके रिगार्डिंग न्यूज़ बन रही है। हम जो नोटबुक पे लिखते हैं वो भी तो व्हाइट पेपर ही होता है। देखो हाँ, होता वो भी व्हाइट पेपर ही है, पर एक्चुअल में ना व्हाइट पेपर का मीनिंग थोड़ा सा अलग होता है। मैं एक्चुअली आपको समझाता हूँ। मान लो आप कोई बहुत ही एक्सटेंसिव किसी चीज़ के ऊपर रिसर्च करते हो, किसी टॉपिक के ऊपर, एंड उस रिसर्च के बेसिस के ऊपर ना एक बहुत ही इन डेप्थ आप रिपोर्ट लेकर आते हो, उस चीज़ को बोलते हैं व्हाइट पेपर। बहुत सारी आपकी कंपनीज, बहुत सारी आपकी एजेंसीज, बहुत सारी अलग-अलग कमेटीज, बहुत सारे जो रिनाउंड इंडिविजुअल्स होते हैं, वो किसी भी टॉपिक जो कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो सकता है उसके ऊपर लोगों को समझाने के लिए एक रिपोर्ट, एक गाइड लेकर आते हैं, जिसके हिसाब से वो कॉम्प्लेक्स मुद्दा लोगों को बहुत आसानी से समझ आ जाए, वो प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, कैसे हम फ्यूचर के अंदर डिसीजन लेके आ सकते हैं, ये सारी बातें इस, इस वाइट पेपर के अंदर देखने को मिलती हैं। तो सर ये जो फाइनेंस मिनिस्टर हमारे सामने वाइट पेपर लेकर आई हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है? देखो लिखा कुछ नहीं है, आप समझ जाओगे कि क्या कहना चाह रहा हूं मैं। लिखा ये है कि 2004 से लेकर 2014 तक जो सरकार थी उन्होंने इकोनॉमी की हालत बहुत बहुत ख़राब कर दी, और फिर 2014 से लेकर 2024 तक इकोनॉमी बिल्कुल टॉप पे आ गई। ऐसा यहाँ पर जो फाइनेंस मिनिस्टर जी के द्वारा वाइट पेपर निकाला गया है उसमें ये चीज़ बात करी गई है। यहाँ पर बहुत सारे बताया गया है कि 2004 से लेकर 14 तक बहुत सारे अलग-अलग तरह के स्कैम्स हमें देखने को मिले, ठीक है। And on the other hand 14 से 24 में इकोनॉमी वापस से आ, खड़ी हो गई है, जहां पर आपका चाहे आधार की बात करो, जीएसटी की बात करो, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात करो, ये सब बातें कही गई हैं एज पर द गवर्नमेंट, ठीक है। ये गवर्नमेंट का व्यू पॉइंट है। इसके देखो अपोज में जो कांग्रेस पार्टी है उन्होंने अपना एक ब्लैक पेपर ले आए। अब आप बोलोगे सर ब्लैक पेपर क्या है? देखो जो व्हाइट पेपर होता है ना, बस उसका उन्होंने नाम रख दिया ब्लैक पेपर। रीजन बीइंग कि काला जो होता है, ठीक है ना, क्योंकि उनके हिसाब से, इंडियन नेशनल कांग्रेस के हिसाब से जो पिछले 10 साल थे उसमें मोदी गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया, उसमें इन्फ्लेशन भी ज़्यादा थी, बेरोजगारी भी ज़्यादा थी, और साथ ही साथ आपके जो मेन मेन मुद्दे थे, फार्मर्स डिस्ट्रेस देखने को मिला, महिलाओं के अगेंस्ट इनजस्टिस, ये सब चीज़ें देखने को मिली हैं। तो देखो कुछ नहीं है, दोनों पेपर्स के अंदर, व्हाइट पेपर या ब्लैक पेपर के अंदर एक दूसरे की बुराई करी गई है कि इस सरकार ने ये काम नहीं किया, उस सरकार ने ये काम नहीं किया। बस आपको यही बातें पता होनी चाहिए और आपके लिए बहुत ज़्यादा कुछ जानने की जरूरत नहीं है। हमने जो डिस्कशन करना था इकोनॉमिक सर्वे का, इकोनॉमिक रिव्यू जो आया था वो हम डिस्कस कर चुके हैं, इंटरिम बजट हम वहां पे डिस्कस कर चुके हैं। I don't think कि आपको ये white paper black paper detail में पढ़ना चाहिए, वो जो मुद्दे थे वो हम ऑलरेडी इनमें कवर कर चुके हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों डेट है आज की 9 फरवरी 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन के अंदर।
डिस्कशन स्टार्ट करते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे से, that is RBI keeps repo rate unchanged. पहले ना थोड़ा सा एक काम करते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में समझ लेते हैं, फिर आते हैं कि क्या इस बार क्या डिसीजन हुआ है। देखिए, जब हम बात करते हैं ना मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की, ये एक तरह का फ्रेमवर्क है जिसके माध्यम से हमारी जो बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट है उसको फिक्स किया जाता है, यानी कि जो रेपो रेट है ना उसको फिक्स करने का एक तरीका है। कहने का अर्थ क्या, मान लो जैसे हमारे पास ये रहा आरबीआई, ये रहा आपका बैंक। अब आरबीआई बैंक को किस रेट के ऊपर पैसे लेंड करेगा, ये होती है रेपो रेट। अब ये रेपो रेट कम होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए, उसी को मेंटेन करना है। इसको डिसाइड करने के लिए ना हमारे पास टोटल कितने लोग हैं, हमारे पास छह मेंबर्स देखने को मिलते हैं। इन छह में से तीन members Reserve Bank of India की तरफ से आते हैं और बाकी के जो तीन होते हैं वो सरकार के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। ये जो तीन मेंबर्स आरबीआई की तरफ से थे ना, इनमें एक होते हैं कौन, हमारे आरबीआई गवर्नर जी, जो कि एक्चुअल में इस कमेटी को चेयर भी करते हैं। ठीक है, काम क्या है सर इसका? देखो काम एक तो चलो वो तो बता ही दिया, रेपो रेट को करना, एंड कहीं ना कहीं जो हमारी इन्फ्लेशन है, जो महंगाई है, उसको फोर प्लस माइनस टू परसेंट यानी कि मिनिमम दो परसेंट एंड मैक्सिमम छह परसेंट की रेंज के अंदर, इसी रेंज के अंदर रखना, ये इसका काम होता है। क्या ये बात क्लियर हुई? ठीक है, और क्या पॉइंट्स हमें जानने चाहिए? ठीक है ना, तो जो भी होता है यहाँ पे डिसीजंस लिए जाते हैं, मेजोरिटी के बेसिस के ऊपर लिए जाते हैं। छह मेंबर्स है ना, तो जो भी इनकी मेजोरिटी होगी तो अकॉर्डिंगली ले लिया जाएगा। मान लो अगर टाई हो गया कि तीन फेवर में है और तीन अगेंस्ट में है, फिर क्या होगा? फिर हमारे जो आरबीआई गवर्नर जी हैं वो एक कास्टिंग वोट डालेंगे, वो दोबारा से वोटिंग करेंगे। आरबीआई गवर्नर ने जो बोल दिया अकॉर्डिंगली उसी को यहाँ पे मान लिया जाएगा। तो ये बातें यहाँ पे आपको पता होनी चाहिए। मैंने आपको मीनिंग इसका समझा ही दिया। आरबीआई गवर्नर होते हैं, डेप्टी गवर्नर होते हैं, ठीक है ना। अ, बाकी सेंट्रल बोर्ड के द्वारा एक ऑफिसर नॉमिनेट होता है और तीन सरकार नॉमिनेट करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है। अब आते हैं इस बार के मुद्दे के ऊपर कि अब जो इस बार मीटिंग हुई, जो कल मीटिंग हुई थी, उसमें क्या बातें कही गई हैं। देखो पहली बात तो ये समझो कि जो रेपो रेट था उसको यहाँ पे अनचेंज रखा गया है सिक्स टाइम, ठीक है। लगातार छठी मीटिंग थी इनकी जहां पर इन्होंने बोला है कि हम रेपो रेट को साढ़े छह परसेंट के ऊपर ही मेंटेन करेंगे। पिछले साल जब फरवरी 2023 में मिले थे ना, उस टाइम पर रेपो रेट को 6.25 से 6.50% कर दिया गया था। उसके बाद से यहाँ पे हमें इंक्रीज नहीं देखने को मिला है। एक्चुअल में क्या था उस टाइम के ऊपर ना, पहले इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जा रहा था, फिर कहीं ना कहीं अब थोड़ा बहुत हमारी इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ चुकी है, तो उसकी यहाँ पे बात हुई है। अब यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे 2025 फाइनेंशियल ईयर के लिए जो जीडीपी का फॉरकास्ट है आरबीआई के द्वारा जो बताया जा रहा है वो यहाँ पे 7% आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। और सीपीआई की अगर हम बात करें जो कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होता है, उसका भी हम 5.4% के आसपास अनुमान लेके चल रहे हैं कि इन्फ्लेशन इसके आसपास यहाँ पे रहेगी। बाकी देखो आरबीआई ने और भी बातें कही हैं कि जैसे जैसे एग्रीकल्चर के अंदर वापस रिकवरी आ रही है, जो जियोपॉलिटिकल टेंशन हो रही हैं, इनको हमें अकॉर्डिंगली हम मैनेज करते रहें। फूड प्राइसेस के अंदर अनसर्टेनिटी को अगर हमें मैनेज करना होगा अगर हम इन्फ्लेशन को टैकल करना चाहते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से पहली बाई मंथली मीटिंग थी आफ्टर द इंटरिम बजट, और यहाँ पर बहुत सारी बातें यहाँ पे डिस्कस करी गई।
राइट। एक देखो और आपको मुद्दा यहाँ पे पता होना चाहिए जो कि थोड़ा आरबीआई ने काफी एक अच्छा कदम भी मैं मानूंगा। एक्चुअल में जैसे ना आप कई बार अपने लोन लेते हो, जैसे आपने मान लो रिटेल लोन लिया, ठीक है, या फिर जो एमएसएमई होते हैं उनके द्वारा लोन्स लिए जाते हैं। ये जो लोन होंगे ना, इनके लिए आरबीआई ने बोला है कि जब भी बैंक इनको यहाँ पे लोन देंगे तो एक तरह की इसके साथ बनेगी क्या, केएफएस, की फैक्ट स्टेटमेंट। ये क्या चीज है? देखो कई बार आप ऐसा करते हो ना, जैसे आप लोन लेते हो, अब बैंक आपको बोल तो देती है कि यार आप आठ परसेंट लोन ब्याज दे देना, पर एक्चुअल में पीछे से बहुत सारी चीजें जैसे प्रोसेसिंग फीस, डॉक्यूमेंटिंग चार्जेस, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग मिसलेनियस की कॉस्ट लगा दी जाती है, जिस वजह से आपको जो पैसा पे करना होता है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। अब आरबीआई ने बोला ऐसा नहीं चलेगा, आपको ना जब भी आप लोन दोगे एक साथ में आप केएफएस भी दोगे, की फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। उसके अंदर ना बहुत सारी जो इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स है वो बता दी जाएंगी कि अच्छा आपका इतना इंटरेस्ट रेट लगेगा, अगर मान लो आप टाइम के ऊपर पैसा नहीं पे कर पा रहे हो तो पेनल्टी कितनी लगेगी, कितने परसेंट की पेनल्टी होगी। तो बेसिकली बैंकों को ना कंप्लायंस बढ़ाने बढ़ा दिया गया है यहाँ पे, और आरबीआई ने बोला है कि जो लोगों तक है वो ट्रांसपेरेंसी पहुंचनी चाहिए ना, मतलब एक तरह से उनको पता लगना चाहिए कि उनके ऊपर अगर कॉस्ट लग रही है तो क्यों लग रही है, अगर लोन उनको ज्यादा देना है तो क्यों देना है, वो सारे चीजें ना इसी एक कागज के ऊपर उनको बता दिए जाएंगे। तो इससे ना कस्टमर्स को पता लगता रहेगा कितना इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, कितनी फीस लगेगी, कितने चार्जेस लगेंगे। तो ऐसा नहीं होगा कल को कि किसी कस्टमर को लगे यार मेरे तो हिडन कॉस्ट आ गई, नहीं, वो केएफएस उन सारी चीजों को यहाँ पे हटा देगा। आई होप आरबीआई ने जो रेपो रेट को अनचेंज रखा है एंड क्या इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए हैं, ये सारे आपको समझ आ गए होंगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटे से इंफॉर्मेशन है दोस्तों, हमारे जो फाउंडेशन कोर्सेज हैं वो यहाँ पे एडमिशन उनके लिए ओपन है। आप यहाँ पे दिल्ली के अंदर हमारे मुखर्जी नगर और करोल बाग के अंदर एंड उसी तरह से लखनऊ एंड पटना के अंदर एडमिशंस ले सकते हैं। ये सारे हमारे जो कोर्सेज होते हैं ये सीटीआर मॉडल बेस्ड होते हैं, जहां पर क्लास, टेस्ट और रिवीजन के माध्यम से आप तक कंटेंट तो प्रोवाइड किया ही जाता है, plus at the same time test के माध्यम से आपकी प्रोग्रेस को वैल्यूएट करवाया जाता है एंड रिवीजन के माध्यम से वो लंबे टाइम तक उसको कैसे याद रख पाएं, ये चीजें करी जाती हैं ताकि आप एग्जाम के लिए पूरी तरह से रेडी हो पाएं। दोस्तों आप इस नंबर के ऊपर nine nine two zero six one three six one three पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं कोई भी अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए कि कैसे इसके अंदर हम और बेटर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कंपोनेंट्स यहाँ पे आपके कवर हो जाते हैं। साथ ही साथ नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक्स भी दिए हुए हैं सभी हमारे प्रोग्राम्स के, उनको भी आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is Prithvi scheme. Sir ये पृथ्वी क्या है? देखो पृथ्वी स्टैंड करता है पृथ्वी विज्ञान के लिए। क्या अर्थ इस चीज का? देखो अभी क्या हुआ है, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है पृथ्वी विज्ञान को, जो कि एक रिसर्च स्कीम है लगभग 4800 करोड़ के आसपास। एक्चुअल में ना मैं आपको बताता हूँ, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज जो हमारी नोडल मिनिस्ट्री है वो यहाँ पे इस स्कीम को रन करेगी। होता क्या है ना, जैसे आपके अर्थ सिस्टम साइंसेस के अलग अलग कंपोनेंट्स हैं, जैसे आप एटमॉस्फेयर के बारे में जानते हो, बिल्कुल सर, उसी तरह से आप जानते होंगे क्रायोस्फीयर। क्रायोस्फीयर क्या होता है? क्रायोस्फीयर आपका जो फ्रोजन पार्ट होता है ना, जहाँ पे बर्फ वगैरह जमी हुई है काफी लंबे टाइम से, उसको यहाँ पे बोलते हैं। बायोस्फीयर तो आप जानते हो जहाँ पे लाइफ सस्टेनेबल हो। हाइड्रोस्फीयर वाटर्स के साथ लिंक हो गया। जियोस्फीयर आपका लिंक होता है जो भी धरती के जो आपके सॉलिड पोर्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं, चाहे आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हो गया, ओशियानिक क्रस्ट हो गया, आपके अर्थ के इंटीरियर के अलग अलग लेयर्स होंगी, वो सारे यहाँ पे अकॉर्डिंगली देखने को मिल जाते हैं। अब एक्चुअल में ना हमारे यहाँ पे ऑलरेडी कुछ स्कीम्स चल रही थी, ठीक है ना, कुछ ऑलरेडी सब स्कीम्स चल रही थी, उसको पृथ्वी ने इनकॉर्पोरेट कर दिया है। सर क्या स्कीम्स चल रही थी? देखो एक था अक्रॉस। अक्रॉस क्या है? Atmosphere and climate research modelling observing system and services. यहाँ पे मैंने बताया ना एटमॉस्फेयर के रिगार्डिंग काम हुआ, तो क्या काम हो रहा है यहाँ पे एटमॉस्फेयर के रिगार्डिंग? देखो यहाँ पे है कि हम अपने क्लाइमेट को बेटर कैसे समझ पाए, एटमॉस्फेयर के वेदर को कैसे प्रेडिक्ट कर पाए, फोरकास्टिंग जो होती है वो यहाँ पे उसके लिए फोकस कौन करता है? अक्रॉस। उसी तरह से ओ स्मार्ट क्या है? ये हो गया आपका ओशियन के लिए। देखो ये देखो ये एटमॉस्फेयर हो गया, ये आपका हाइड्रोस्फीयर हो गया, मैंने बताया ना पांच कंपोनेंट्स, तो इस तरह से पांच सब स्कीम्स हमें देखने को मिल जाती हैं। तो ओशन रिलेटेड एक्टिविटीज के लिए टेक्नोलॉजी इंप्रूव करने की बात है। पेसर के अंतर्गत क्या हो गया? Polar science and cryosphere research, ये आ गया क्रायोस्फीयर के रिगार्डिंग कि आपके अंटार्कटिका, इंडियन आर्कटिक हो गया, इन रीजन्स को एक्सप्लोर करना। उसके साथ ही साथ सीस्मोलॉजी एंड जियो साइंसेस, ये आ गया, जियो साइंस कंपोनेंट भी आ गया कि अर्थक्वेक के ऊपर फोकस करना, बाकी जो ग्राउंड मूवमेंट्स होती हैं उनके ऊपर फोकस करना। एंड लास्टली है रीच आउट। रीच आउट क्या है? Research, education, training and outreach. यहाँ पर बच्चों को अर्थ सिस्टम के रिगार्डिंग अवेयरनेस वगैरह जनरेट करवाई जाएगी। ये है आपके पांच जो सब स्कीम हमें पृथ्वी के अंदर देखने को मिल जाएंगी। तो इसने पृथ्वी ने इन पांचों सब स्कीम्स को इनकॉर्पोरेट कर लिया है ताकि हमें चीज़ों की बेहतर जानकारी होती रहे। इससे डिजास्टर मैनेजमेंट में मदद मिलेगी, आपके flood, cyclone, heat waves, earthquakes, इनके अंदर अर्ली वार्निंग सिस्टम हम इशू कर पाएंगे एंड साथ ही साथ हमारे आर्कटिक, अंटार्कटिका और हिमालयाज की बेटर एक्सप्लोरेशन हम यहाँ पे कर पाएंगे। आई होप आपको पृथ्वी स्कीम समझ आ गई होगी। नेक्स्ट चलते हैं श्रीला प्रभुपाद जी के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए प्रधानमंत्री जी ने ना अभी रिसेंटली एक प्रोग्राम को एड्रेस किया जहां पर इनकी वन फिफ्टियथ एनिवर्सरी के बारे में यहाँ पे बात करी। जी कहाँ पे हुआ था? भारत मंडपम के अंदर, जहां पर एक स्टैंप और यहाँ पे कॉइन भी इनके ऑनर में यहाँ पे रिलीज किया गया। देखिए आप सभी ने ना इस्कॉन का नाम पक्का सुना होगा। अभी यहाँ पे दिल्ली में भी बहुत सारे इस्कॉन के टेम्पल्स हैं और भी बहुत सारे बैंगलोर में भी हैं, ठीक है ना, और भी अलग-अलग जगह में देखने को मिलते हैं। चलो इंडिया में तो छोड़ो, आपको यूएसए में भी, आपको कनाडा में भी, आपको बहुत सारी अलग-अलग कंट्रीज के अंदर भी इस्कॉन के आपको मंदिर देखने को मिलते हैं, इस्कॉन जो टेम्पल्स होते हैं। बिल्कुल सर सही बात है। एक्चुअली ना उनके पीछे स्प्रेड के पीछे जो पर्सन रिस्पॉन्सिबल है ना वो श्रीला प्रभुपादा जी ही हैं। एक्चुअली इनका जो नाम था, इनका नाम है अभय चरण, एक्चुअली इनका रियल नेम है, मतलब था, तो इनको इन्होंने इस्कॉन को फाउंड किया था। हरे कृष्णा मूवमेंट भी इस इस्कॉन को बोलते ही हैं। इन्होंने भगवत गीता जी की जो टीचिंग्स हैं और भक्ति योग के जो प्रिंसिपल्स हैं, जहां पर आप गॉड के लिए डिवोशन शो करते हो, वो यहाँ पर इन्होंने इसके ऊपर फोकस किया। इसके साथ ही साथ गौड़िया मिशन के ये फाउंडर भी माने जाते हैं, जिन्होंने कहीं ना कहीं वैष्णव फेथ के जो प्रिंसिपल्स को स्प्रेड करने के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। इसके साथ में ही जो श्री चैतन्य महाप्रभु जी हैं उनकी टीचिंग को भी यहाँ पे इन्होंने प्रोपोगेट किया। पहले मैं थोड़ा श्री चैतन्य महाप्रभु जी के बारे में बता देता हूँ। ये एक्चुअली फिफ्टीन सेंचुरी के वैदिक स्पिरिचुअल लीडर थे, जिन्होंने को काफी लोग लॉर्ड कृष्ण जी का अवतार भी मानते हैं। तो गौड़िया वैष्णविज्म के ये फाउंडर माने जाते हैं एंड इसके साथ साथ भक्ति योग को इन्होंने एक इंपॉर्टेंट मेथड माना। एंड यहाँ पर अगर आप नोटिस करो, इन्होंने महामंत्र को पॉपुलराइज किया एंड इसके साथ ही साथ संस्कृत के अंदर भी बहुत सारी चीजें कंपोज करी, जैसे एट वर्सेस की प्रेयर जिसको शिक्षाष्टकम बोला जाता है, ठीक है ना। वापस आते हैं हमारे श्रीला प्रभुपादा जी के बारे में, तो इस्कॉन का बर्थ हमें देखने को मिलता है, ठीक है ना। एंड कहीं ना कहीं 1965 के अंदर ये भारत छोड़ के दूसरे कंट्रीज में जाते हैं, वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर, जब इनके जो गुरुजी हैं भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, वो जब इनको बोलते हैं कि अब हमें दुनिया भर में इसका प्रचार करना है, इसके बारे में दुनिया भर के लोगों को कृष्णा कॉन्शियसनेस के बारे में बताना है, तब ये चीज़ यहाँ पे हमें स्टार्ट होती हुई देखने को मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं जो हरे कृष्णा मंत्र है, ठीक है ना, जैसे हम बोलते हैं हरे कृष्ण हरे कृष्ण, तो कृष्णा कृष्णा हरे हरे, तो इस मंत्र को यहाँ पे प्रमोट करने के पीछे जो पर्सन रिस्पॉन्सिबल हैं, ताकि लोगों के अंदर एक हैप्पीनेस, एक स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट देखने को मिले, वो महामंत्र भी इनके द्वारा ही यहाँ पे बताया गया। बाकी इसके अलावा भगवत गीता के ऊपर, चैतन्य चरित मित्र के ऊपर यहाँ पर इनकी काफ़ी सारी ट्रांसलेशंस और इन्होंने काफ़ी सारा कमेंट भी किया हुआ है। तो I hope ये टॉपिक भी आप यहाँ पे समझ गए होंगे। नेक्स्ट चलते हैं PLI scheme for white goods. अब आप लोग सोचेंगे सर व्हाइट बहुत आ रहा है आजकल, आज व्हाइट पेपर पहले बता दिया, व्हाइट गुड्स बता रहे हो, व्हाट आर व्हाइट गुड्स? देखो कई बार ना, जैसे अब तो बहुत सारे अलग-अलग रंगों में आ गए हैं, पर जब हम पहले ना अपने फ्रिज को देखते थे, हम अपने वॉशिंग मशीन, डिश वॉशर या टीवी वगैरह को देखते थे, ये या एयर कंडीशनर को, एसी वगैरह, ये नॉर्मली ना पहले वाइट कलर के ही अंदर आते थे। अब तो देखो पता नहीं जिसमें कलर में आप चाहते हो, अब तो रंगों की वैरायटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, चाहे आप पिंक में भी ले लो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, पर पहले ये नॉर्मली वाइट कलर के अंदर ही आते थे, ठीक है। तो इस तरह की जो बड़ी-बड़ी होम अप्लायंसेज हैं, आपके एसी, आपके वॉशिंग मशीन, आपके रेफ्रिजरेटर, इनको हम वाइट गुड्स के नाम से बुलाते हैं। गेटिंग द पॉइंट? अब नहीं है, ऐसा नहीं है कि अब सिर्फ वाइट में आते हैं, पर पहले ऐसा ही होता था, ये वाइट के अंदर ही आते थे। तो बेसिकली वो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स जो कि पहले वाइट में आया करते थे, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिए, जिनके ऊपर बेसिकली एनामल की कोटिंग होती थी, उनको हम वाइट गुड्स मानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, इसके लिए पीएलआई स्कीम हमें देखने को मिल रही है। एक्चुअली क्या हुआ है, छह हजार सात सौ छियासठ करोड़, सिक्स सेवन डबल सिक्स करोड़ का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कमिट किया गया है फॉर द व्हाइट गुड्स, जिसमें एयर कंडीशनर और एलईडी लाइट्स हमें देखने को मिल जाएंगी। ध्यान रखना पांच साल का इसका टेन्योर है। Ministry of commerce and industry यहाँ पे इसकी नोडल एजेंसी है। काम वही है कि इंडिया के अंदर इन सभी चीज़ों की अच्छी खासी प्रोडक्शन हो पाए, इंडिया भी यहाँ पे अच्छे से कंट्रीब्यूट कर पाए, उसके लिए पीएलआई स्कीम देखने को मिल जाएगी। बाकी आप जानते हो देखो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के अंदर होता क्या है, आपकी जो भी इंक्रीमेंटल टर्नओवर होता है बेस ईयर के ऊपर, उसके ऊपर आपको कुछ बेनिफिट्स दिए जाते हैं। जैसे आपको चार से छह परसेंट का इंसेंटिव दिया जाएगा, तो अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा सेल करोगे ना, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे ज़्यादा से ज़्यादा सेल करोगे, उसके ऊपर आपको इंसेंटिव मिलेगा। तो आप कोशिश करोगे कि यार ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हम ज़्यादा से ज़्यादा हम अपने गुड्स को बेचें, एंड अकॉर्डिंगली उससे क्या होगा, उससे इनकी प्रोडक्शन भी इंक्रीज होगी, उससे आपका मेक इन इंडिया भी होगा एंड कहीं ना कहीं लोगों को अच्छा खासा रोजगार भी मिलेगा। तो इस तरह के इंसेंटिव हमें पीएलआई के अंतर्गत देखने को मिल जाएंगे। वाइट गुड्स का अर्थ मैं आपको बता चुका हूँ, टारगेट सेगमेंट्स आप इसमें देख पाओगे, हाई वैल्यू भी है एंड लो वैल्यू इंटरमीडिएट्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ऐसा बताया जाता है ना, जो इंडियन वाइट गुड्स इंडस्ट्री है ये आपके 2025 तक लगभग डेढ़ लाख करोड़ की हो जाएगी। तो अपने आप में मार्केट साइज बहुत ज़्यादा बड़ा है इस पर्टिकुलर मार्केट का। तो देखो आप लोग भी आजकल देखते होंगे, शायद आप लोग भी शार्क टैंक उसमें पूछते हैं ना कि यार मार्केट साइज कितना है, तो देखो इस, इस मार्केट का तो बहुत बड़ा साइज है, गेटिंग it. बाकी पीएलआई स्कीम के बारे में आप जानते ही होंगे, 2020 के अंदर इसको अप्रूव किया गया था, लगभग दो लाख करोड़ का आउटले हमें देखने को मिलता है अक्रॉस फोर्टीन सेक्टर्स। और ये सेक्टर्स के नाम आपको थोड़े बहुत आप बेसिक देख सकते हो, ठीक है ना, अलग अलग सेक्टर्स के रिगार्डिंग हमें ये uh, इसमें एडिशंस होती हुई देखने को मिली है in the last few years, getting it. चलिए ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा गुआना के रिगार्डिंग। थोड़ा सा बस इसको गुआना को पढ़ना है और इसके साथ ही साथ हमारी जो कैरिकॉम कम्युनिटी है, कैरेबियन कम्युनिटी, थोड़ा हम उसको भी यहाँ पे देखेंगे। दरअसल में गुआना के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो इंडिया आए हुए हैं, तो थोड़ा सा पहले तो इसके बारे में जान लेते हैं। देखो जब मैं बात करता हूँ ना गुआना की, यहाँ पे आप पिक्चर में देखना, ये रहा आपका सदर्न अमेरिका, ठीक है ना। जब मैं बात करता हूँ सदर्न अमेरिका की, हमने पिछले दिनों सूरीनाम के बारे में भी पढ़ा था। अब उसी के साथ में आपको एक कंट्री देखने को मिलेगी, दैट इज आपका गुआना, ठीक है। सूरीनाम के आपको वेस्टर्न साइड में आपको देखने को मिल जाएंगी। तो अगर मैं बात करता हूँ ना गुआना की, तो आप देख पाओगे गुआना एक साइड से सूरीनाम से, उसी तरह से यहाँ पे आपको वेनेजुएला आपको इस गुआना के वेस्टर्न साइड देखने को मिल जाएगा। नदर्न साइड के ऊपर आपका अटलांटिक ओशन हो गया एंड नीचे आपको ब्राजील देखने को मिल जाता है। अब एक्चुअल में ना यहाँ पे देखो ऊपर वाली साइड बहुत सारी अलग अलग कम्युनिटीज आई है, जैसे इस पिक्चर में देखो तो एक्चुअली उनने क्या बना लिया है, अपनी कम्युनिटी बना ली है जिसका नाम है क्या, कैरिकॉम। कैरिकॉम क्या है आपकी कैरीबियन कम्युनिटी, इसको यहाँ पे बोला जाता है। और एक्चुअली ये कम्युनिटी में ना आपको टोटल पंद्रह मेंबर्स देखने को मिल जाते हैं। तो पंद्रह कंट्रीज ने मिलकर ये, क्योंकि अपने आप में आप नोटिस करो ना बहुत छोटी छोटी सी कंट्रीज हैं, तो इतनी छोटी छोटी कंट्रीज हैं, तो अगर आपस में मिलकर साथ में बहुत सारी चीज़ें डिसाइड करेंगी तो I think it will be better for them economically भी और बाकी चीज़ों के साथ भी। और वर्ल्ड लेवल के ऊपर या जैसे यूएन ग्लोबल यूएन जनरल असेंबली के अंदर कोई अपना रेजोल्यूशन लेकर आना है, वहां पर अगर साथ में वोटिंग करेंगे कहीं ना कहीं इनको मदद भी होगी। तो इस वजह से एक कैरिकॉम कम्युनिटी यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जिसका 1973 के अंदर फॉर्मेशन हुआ था by the treaty of चुआगुरमास, ठीक है ना। यहाँ पे टोटल 15 देश आप देख पाओगे। ध्यान रखना सूरीनाम भी इसका मेंबर है और गुआना भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसके सेक्रेटेरिएट कैरिकॉम के आपको जॉर्ज टाउन, ये रहा जॉर्ज टाउन, ठीक है, जॉर्ज टाउन गुआना में आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड अकॉर्डिंगली इसमें हर छः महीने बाद इसकी चेयरमैनशिप हमें रोटेट करती हुई देखने को मिल जाती है। बाकी ये फाइनल कोर्ट ऑफ अपील की तरह जो हमारा कैरेबियन कोर्ट ऑफ जस्टिस है वो यहाँ पे वर्क करता है, तो वो कैरिकॉम के द्वारा ही 2007 में इसको फॉर्म किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आपको गुआना के बारे में, कैरिकॉम के बारे में जानने चाहिए थे। इसी डिस्कशन के बेसिस के ऊपर आपको मैं कुछ होमवर्क दे रहा हूँ, जिसका मुझे आप नीचे कमेंट्स में बताओगे कि आपके हिसाब से इनमें से कौन सा आंसर ट्रू है एंड कौन सा फॉल्स है। कल जो मैंने आपको होमवर्क बताया था, उस सॉरी होमवर्क दिया था, उसका आंसर बता देता हूँ। एक था P M S T I A C, कौन इसको प्रिसाइड करता था? क्या प्रधानमंत्री जी इसको प्रिसाइड करते थे? नहीं, जो हमारे प्रिंसिपल एडवाइजर हैं to the government of India, वो यहाँ पे इसको प्रिसाइड करते थे। तो पहला स्टेटमेंट आपका फॉल्स हो जाएगा। श्रेष्ठ स्कीम की बात करें तो यहाँ पर कह रहा है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यहाँ पे देखने को मिलता है, नहीं, ये था ministry of social justice and empowerment, तो second is also false. Third की बात करें डीलिमिटेशन कमीशन, तो बिल्कुल इसके ऑर्डर्स को आप कोर्ट के अंदर क्वेश्चन नहीं कर सकते। This statement is indeed correct. ठीक है दोस्तों, एक ना मैंने कुछ दिनों से एक चीज नोटिस करी है कि आप में ज्यादातर लोग क्या करते हैं, ट्रू और फॉल्स के तो आंसर मुझे दे देते हैं कि इनमें से कौन सा सही होगा, पर जो आपके एमसीक्यूज डेली बेसिस पे दो क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, उनका क्वेश्चन का आंसर 10-15 लोगों को छोड़कर और, और कोई भी नहीं देता। देखो आप लोग मुझे एक बार बता दीजिए कि अगर एमसीक्यूज आपको हेल्प नहीं कर रहे तो हम इसको प्रीलिम बूस्टर से हटा भी सकते हैं, मतलब depending on whatever you feel like, because अगर आप इनको अटेम्प्ट नहीं करोगे तो फिर कोई पॉइंट ही नहीं है इनको यहाँ पे डिस्कस करने का। ठीक है, तो मुझे बता देना जैसा भी आपको ठीक लगे। आज मैं आपको कोई नया होमवर्क नहीं दे रहा हूँ, आज आपका जो कल वाला होमवर्क है वही आपका रहेगा कि पीवीटीजीज के रिगार्डिंग क्या क्राइटेरिया है। पहला होमवर्क यही है एंड दूसरा है विद रिगार्ड्स टू आपका ल्यूकाफेरेसिस के बारे में ही। ठीक है, नया होमवर्क इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ कि आप एक्चुअल में चाहते हो इन चीज़ों को, एमसीक्यूज को कंटिन्यू करना, तो मुझे प्लीज़ आंसर्स की फॉर्म में अपने बता दीजिएगा कि इनके आंसर्स क्या होंगे, ताकि फिर देख लें कि आगे इनको कंटिन्यू करें या ना करें। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW OnlyIAS Official पे जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को आप भी बेहतर बना सकते हो। सो इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.